हाथ तो देखें जैसा कि आप लोग कह रहे थे कि सर कॉपी दिखा दीजिए तो जोग्राफिक के अपन टोटल दो कॉपीज देखेंगे एक हिंदी मीडियम की है और दूसरी इंग्लिस मीडियम की है इन कॉपीज को देखेंगे इससे बहुत सारी चीज़ें आपको पता चले अंकों में लिखेंगे फिर सब्दों में लिखेंगे उसके बाद यहां पर देखो हिंदी में और इंग्लिस में दोनों में लिखना सब्दों में फिर जाना सबसे पहले आता है माध्यम तो माध्यम में अब जो की जिनका हिंदी मीडियम है वो तो हिंदी पर टिक करेंगे और जो English Medium से exam दे रहे हैं वो English करेंगे, English के दिन तो मैंने आपसे कहा था, सभी को English Medium ही करना है, क्योंकि पूरे English में, English में ही लिखा जाता है, और जिस दिन आपका Hindi का जो paper होगा, उस दिन सभी को Hindi Medium पे ही टिक करना है, क्योंकि हिंदी में, आप English में नहीं लिखोगे, क्योंकि हिंदी की जो subject होते हैं, उसमें, जो subject होते हैं, वो ही Medium होता है उनका, तो यहाँ पे Medium हो गया, उसके बाद आपका विसे हो जाएगा, फिर आप तारिक का आपका दिन हो जाएगा, और दिनांक में ये 2022 की है, आप लिखेंगे यहाँ पे 2024, कल की तारिक लगा देना आप लोग, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पे इस बच्चे को मिले हैं, टोटल 56 नमबर, यानि 56 नमबर का पेपर होता है, टोटल 56 मिले हैं, 9, 4, 4, dead, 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 कहीं पर भी इसका नमबर नहीं कटा है, 4, 2, 2, और टोटल 56 हैं, चपन वैसे चपन नमबर मिले हैं, आईए देखते हैं एक एक क्वास्टन्स, और फिर यहाँ पे इसी तरीके से, एक English Medium की कॉपी भी मैं आपको साथ ही साथ दिखा दूँगा, दोनों का comparison भी तोड़ा कर लिजेगा, अब देखो, जैसे कुछ बच्चे कह रहे हैं, कि सर पर एक सक दोवारा जो प्रदत अंक वाला जो कॉलम होता है, यहाँ पे किसी बच्चे ने प्रस्नक की सेंख्या लिख दी थी, तो यहाँ पे आगे से ध्यान लखना लिख दी तो कोई बात नी, लेकिन टेंसन मत करना, लेकिन आगे से नहीं लिखने हैं आपको इस बात का ध्यान देना, यहाँ पे examiner आपको number देगा, जो आपका copy चेक करेंगे, वो sir आपको यहाँ पे number देंगे, यह है न प्रस्नक की सेंख्या जहाँ पे लिखा हुआ, बहाँ पे आपको प्रस्नक की सेंख्या लिखनी है, उसके बाद, अगर किसी प्रस्न में, जैसे मालो first question है, उसमें लग-लग भागें, तो वो आप यहाँ पे भी लिख सकते हो, चाहो तो यहाँ पे भी लिख सकते हो, एक, दो, तीन, ऐसे करके यहाँ पे भी लिख सकते हो, यहाँ पे answer लिखोगे, जो objective type की प्रस्न होते हैं, इसमें देखो, जैसे कि इसका sir right है, तो sir का, sir में जो option दिया तो वो यहाँ पे लिख दिया, इसमें भी sir right है, यहाँ option दे दिया, इसमें और right है, Griffith Teller यहाँ लिख दिया, यह the लिख दिया, तो ऐसे करके आप सीमा सडक संगटन है, देखो यह Griffith Teller वाला आया हुआ है, सीमा सडक संगटन वाला आया हुआ है, अना software उद्ध्योग है, हैमेटाइट यह लोहे का आयस्क का आया हुआ है, चावल का आया हुआ है, और सरवादिक जन संख्या घनत्व बिहार में यह आया हुआ है, तो यह सारे questions इस तरीके से, अपने जो किये हैं वो सारे important है, अगर आपने कोई class रह गई हो, तो रात, night, late तक भी देख लेना, इसके बाद दूसरा question है, तो दूसरे में देखो, यहाँ पर लिखा वेश्वों में उच्छतम लिंगान उपात, लेटविया का है, एक हजार इस्तरियों पर, यह बच्चे ने थोड़ी सी गलती करिये, इसने सो पर पिच्छे असी लिखा है, सो पुरुसों पर, पिच्छे असी पुरुसों पर सो इस्तरिया, वैसे लिंगान उपात, जो हजार पर निकला जाता है, इसके बाद ब्राजिल में कॉफियों के बागनों को फेजेंडा का जाता है, उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर, तो यह इस तरीके से आपको न साफ साफ खुला खुला लिखना, परते एक क्वास्टिन के बीच में जब कंप्लीट होता है, तो एक एक लाइन खाली छोड़ते जाईए, क्वास्टिन की क्रम सेंख है, यहाँ पर लगानी है, यहाँ पर आंसर लिखना है, ठीक है, जैसे मॉबाइल, इमेल, यह संचार की व्यक्तिकर साधन हो गए, यह क्वास्टिन जो है, आंसर आप सब लोग पढ़ लेना, टोटली पूरा-पूरा, मैं आपको एक बर कंप्रेटली कॉफी दिखा देता हूँ, यह कॉफी के साथ, जो इंग्लिस वीडियम के बच्चे, मैं आपको इंग्लिस की भी अभी इसी क्लास में, यह एक और कॉपी दिखा देता हूँ, आप लोग भी देख लिजेगा, देखो पूरे में से पूरे नंबर मिल रहे हैं, डैड में से डैड नंबर मिल रहे हैं, परेटन को प्रभावित करने वाले दो कारक लिखे, तो एक तो मांग हो गया, और दूसरा परिवेन हो गया, मांग क्या होता है, इसको एक्स्प्लेंड किया है, उसके बाद परिवेन क्या होता है, इसको एक्स्प्लेंड किया है, तो इसको पूरा में से पूरे नंबर, ग्रामेंड बस्तियों के, मैं स्वास्ते सिक्सा को, तो शिक्सा के सादनों का अभाव होता है, राधियादी देखो लिखा है, ठीक है, फिर बारवा प्रस्ण किया है, उसके बाद देखो, जोगदवा है, फिर पनरवा है, आप लोग अगर प्रस्ण को पढ़ना चाहो इसको तो आप वीडियो को रोख दीजे, बीच बीच में आप इन क्वेस्टन को पढ़ सकते हो आराम से, तो अब देखो नेक्स्ट है, और आप इसे फूल एच्टी पे देखोगे, तो आपको सब कुछ कलियर कलियर दिखेगा, तो राइट अंसर आपको, देखो अब जैसे बच्चे नहीं न, छटा प्रस्ण नहीं यहां पर किया ठीक है, तो यह वर्सा जल संगरन, निरंतर नीचे, सडकों पर, वियर्थ वर्सा के जल का उपयोग, वी निर्मान का आरंब, कार के आधार पर, कुटी रुद्योग, और फिर देखो कच्चे माल का उपयोग, तो यह जो है, यह रेड पेंसे जो है न, यह एग्जामिनर न किया है, ठीक है, अब देखो, यह हो गया, इसके बाद, इसके बाद तेरवा है, फिर पांचवा है, इसके बाद फिर चौतषा है, फिर साथवा है, आप ऊपर नीचे कैसे भी कर सकते हो, बस क्रम सिंग कर लगा है जो question ईटन कर रहे हो, इसके बाद भीस्वा किया है, फिर इसके बाद में देखो अठारवा किया है उसके बाद फिर से जो है यहाँ पर देखो यह हो गया इसका दूसरा मांचीतर में देखे मांचीतर में यह जो है ना यह दोनों क्वास्टिन जो 21 और 22 है यह मैप में किया है तो मैप भी देख लेते देखो यह है 21 क्वास्टिन का मै की जोग्राफी और इसमें आपको राजस्तान के कुछ इस्तलों को दिखाना था तो उदेपूर यहां पे दिखाया इसने यहां पे उदेपूर दिखा दिया यहां पे खेतरडी दिखा दिया यहां पे भीलवाड़ा दिखा दिया यहां पे सियंभूम दिखा दिया तो इसमे से एक और मैप है दूसरा वाला do not write और हाँ यह है विश्वका तो दो नमबR का जो मैप है इसा ने दिखाना था उत्तरी पस्चिमी यूरोप दिखाना था तो यहां पह दिकھाए कि स्थान विशेष कर दिया देखो उत्तरी पस्चिमी यूरोप तो तो गलत है भाई, दक्सिन पूर्वी एसिया यहां नहीं है, यह तो ऑस्टेलिया है, यह आस्टेलिया है, दक्सिन पूर्वी एसिया अगर आपको करना है, तो यह दक्सिन पूर्वी एसिया है, भारत सामिल नहीं होगा, थोड़ा सा भारत का इसे यह दक्सिन पूर्वी एसि है तो इसने English पर write किया है इसने यहाँ पर subject लिख दी या day लिख दी और इसको भी मिले है 56 पूरे मैं से पूरे number अब देखो इसकी copy भी देख लो यहाँ पर देखो कि यह जो है question number यहाँ पर answer सिधा लेखना आपको na question number और first का answer C है around legs and tanks फिर दूसरे का भी C लिखा है तीसरे का लिखा है Griffith Teller चौते का इसने लिखा है B better job opportunities फिर इसने लिखा है 5 का B है border road organization फिर इसने लिखा है 6 का A software industry फिर इसने यहाँ पर देखो लिखा है 7 वा है 8 वा है बिहार 9 नाइन का भी लिखा है उसके बाद दूसरा question है तो यह देखो ऐसे ऐसे answer है कैसे लिखा है writing बिल्कुल capital में इसने लिखा है बिल्कुल cursive writing में लिखा है और एक-एक line खाली छोड़ते जाना है आपको ठीक है तो यह पूरी copy है यहाँ पर देखो यह question कि संक्या आपको लगाते जाना है यह number वाला box रहेगा और section इसने section भी लेखा है section wise भी किया है आप देखो कई बार जब गलत हो जाता ना तो ऐसे बस आप card दो खाले कई बच्चे जो आप वाइटनर का यूज़ करते तो वो बिल्कुल नहीं करना है अब देखो next यहाँ पर 13 भी कर लिया उसके बाद यहाँ पर देखिए 15 अब देखो सबसे बड़िया जो है चीज वो यह रहती है कि marginal workers हैं और man workers हैं तो ऐसे table बना के अगर आप लोग लिखते हो ना यह थोड़ा black pen का use यहाँ पर कर सकते हो जहाँ टेबल बना नहीं हो तो आप black pen से table बना लिजिए तो यहाँ पर ऐसी जगों पर ऐसी चीजों पर आप जो है उनका use कर सकते हो ठीक है तो यहाँ पर देखो एक तरफ यह लिखा और एक तरफ यह लिखा है तो ऐसे table बना के answer लिखते हैं तो बहुत best रहता है अच्छे number मिलते हैं यह लिखा उसने उ से आसान आराम से पड़ भी सकते हैं लिख भी सकते हैं अब इसी में अपन map भी देख लेते हैं एक पर इसने कैसे किया map के जो questions है दोनों map वो भी अपन देख लेते हैं ठीक है तो चलो मैं आपको नीचे ले जाता हूँ एक बार आप देखते जाए देखते जाए कुछ ची कि यहां देखो यह ऐसे घेरा करके लिखना है के एक पॉ diamonds एक जिगए तो है जैसे सहर जो पूछा जा जा न तो वह तो एक जगह आप निर्दिस्रिद करके बता सकते हो कि जैसे यहां पर लेकिन καनाडा तो इतना बड़ा है तो ऐसे लिखना आपकोiert के जीए आप जैसे न यहाँ पर इसने ऐसे दिखा दिया इसको तो यहाँ पर यहाँ करना है आपको न्यूजिलेंड दिखाना है ठीक है तो इसमें पूरे मनमर मिल गए नेक्स चो मैं पर उसको भी देख लो इसमें जो है इंडिया का है तो देखो यह हो गया यहाँ पर इसने भीलवाडा बता दि तो इसलिए इसका नंबर भी यहाँ कट गया तो खेतरी भी राजस्तान में आपको बताना है उसके बाद यहाँ पर दिखा दिया है ठीक है तो इस तरीके से यह हुई जोग्राफिक की हमने दो कॉपिस देखी है comparatively बहुत सारी चीजे मैं आसा करता हूँ आपको समझ में आई होगी और कुछ आपकी doubts रहे होंगे तो वो clear हुए होंगे इस तरीके से आपको answers लिखना है तो आज की इस class में बस इतना ही मिलते हैं फिर next class में तब तक लिए जहिन जह भारत